आजकल हर कोई चैनल खोल रहा है। ओके, पुराने भी कुछ ऐसे चैनल्स है जो कि रियल में ट्विन फ्लेम नहीं है, बट इंफॉर्मेशन वो एग्जैक्ट वही प्रोवाइड कर रहे हैं जो शायद खुद ट्विन फ्लेम भी प्रोवाइड ना कर सके, but they can't heal. Okay, अगर आप ऐसे महाज्ञानी लोग, मराठी में कहावत है, बोलाची कड़ी बोलाचा भात, मतलब सिर्फ बातों से ज्ञानी है, ऐसे लोगों के जब वीडियो देखोगे, स्पेशली डिवाइन सोल की बात कर रहे हैं, बाकी को तो पता भी नहीं चलेगा कि वो क्या सुन रहे हैं क्या नहीं, वो तो वो तो बस वो होता है ना, लहर आ गई कुछ कीड़ों को उठा के ले गई, उस तरह से बहते पानी के साथ बह जाते हैं, उनका कोई दिशा ही नहीं है। बट जो रियल ट्विन फ्लेम्स है वो अगर ऐसे चैनल्स को सुनेंगे जो ट्विन फ्लेम्स नहीं है, दे फील ड्रेन। और who can really heal the twin flames, okay, in twin flames को रियल में हील हीलिंग कौन दे पाएगा? ओके, तो ये uh, समझने की ज़रूरत है, ओके, समझने की बहुत ज़रूरत है। और जो रियल ट्विन फ्लेम्स है वो हो सकता है अगर हीलिंग में हो या यूट्यूब पे हो, दे कांट कलेक्ट मोर, मतलब अपने बेनिफिट के लिए ज़्यादा लोगों को वो आकर्षित नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि वो जो स्ट्रेस स्ट्रैटेजी है उनको समझ में नहीं आएगी कि लोगों को कैसे कलेक्ट करते हैं। बट क्यों ऐसा? ओके, क्यों ऐसा? क्योंकि आपका हीलिंग कॉन्ट्रैक्ट सबके साथ नहीं है। ओके, डोंट बी सैड अगर आप एक न्यू हीलर हो, न्यू ट्विन फ्लेम हो और आपने भी कोई चैनल खोला है और आपको रिस्पॉन्स अच्छा नहीं मिल रहा है, तो समझने की बात है आपके प्रोवाइडर गॉड है, आपको सब प्रोवाइड वो करेंगे। You are not depend on all things. Okay, आपको अपना सोल पर्पसेस करना है और आपका जिनके साथ हीलिंग कॉन्ट्रैक्ट होगा वही लोग आपसे कनेक्ट होंगे, वही लोग आपसे हीलिंग लेंगे। हो सकता है कुछ परेशान करने भी आए, वो उनका सोल कॉन्ट्रैक्ट है कि भाई आपको परेशान करे, डिस्टर्ब करे। ओके दोस्तों, मैं जब मेरी अवेकनिंग हुई थी और मैं बहुत ऐसे वीडियोस देखती थी और मैं सोचती थी कि भाई अगर ट्विन फ्लेम का मेडिटेशन सुनने से ही रीयूनियन होता है तो मुझे तो मेडिटेशन करना है। और मैं सालों से, बीस सालों से मेडिटेशन में लिटरली आठ आठ घंटे मेडिटेशन कर चुकी थी। मतलब मेडिटेशन मेरी लाइफ थी, मेडिटेशन के ऊपर मैं ज़िंदा थी। जैसे किसी को बाहर से खून प्रोवाइड किया जाए ना, उस तरह मेडिटेशन के ऊपर, अपनी स्पिरिचुअलिटी के ऊपर ही मेरी सांसें चल रही थी। बाहर से ना मेरी कोई फैमिली थी, ना कोई मुझे समझ सकता था। सबके लिए मैं एक पहेली थी कि भाई ये चीज़ क्या है।
तो कहीं ना कहीं अंदर एक विश्वास था कि मेडिटेशन से अगर मेरा रीयूनियन होगा या ट्विन जर्नी में मैं आगे जाऊँगी तो मेडिटेशन तो मैं इतने सालों में कर चुकी हूँ, क्या अभी भी मुझे मेडिटेशन की ज़रूरत है? ओके, तो ये सवाल भी था। जब बहुत सारे वीडियो मैं देखती थी और मैं कोई ऐसे मेडिटेशन चुन लेती थी, किसी का ख़रीदा तो नहीं था बट चुन लेती थी। एक वाटर का कुछ था, बड़ा अच्छा लगता था। ओके, वाटर गिर रहा है, इतने हार्ट्स का है, ट्विन फ्लेम रीयूनियन का मेडिटेशन है, तो मैं सोचती थी भाई रीयूनियन का मेडिटेशन बोल रहे हैं, चलो सुन के तो देखते हैं। और मैं उसको सुनती थी, सुनते वक्त अच्छा था क्योंकि मैं सालों से मेडिटेशन की प्रैक्टिस करती थी तो मैं उसमें डूब भी जाती थी। बट उसके बाद जो मुझे तकलीफ़ होती थी, सर मेरा फटने लगता था, क्योंकि वो जो स्टेज होती है ना अवेकनिंग की, वहाँ पे भगवान आपके ऊपर कुछ ऐसा काम करता है कि आप फोर्सफुली मेडिटेट नहीं कर सकते हो। क्या फोर्सफुली कभी भी आप अगर मेडिटेशन कर रहे हो, ये आपकी जीवन की सबसे बड़ी गलती है। आपका दिमाग हैंग हो जाता है। ओके, आपको उसका फ़ायदा तो बिल्कुल नहीं होता, उसका महाभयंकर नुकसान आपको हो सकता है। देखो, मेडिटेशन वो स्टेज है जहाँ पे आप आपके अंदर ब्रह्मानंद को, मतलब पूरे ब्रह्मांड के आनंद को अगर आप महसूस नहीं कर रहे हैं और ज़बरदस्ती आप किसी मेडिटेशन में बैठे हुए हैं, तो वो एक नरक यातना है, वो मेडिटेशन नहीं है। लोग बोलेंगे स्टार्टिंग में बहुत तकलीफ़ होगी, ये होगी, वो होगी, धीरे धीरे चलने लगेगा, तो नहीं भाई, ये स्टार्टिंग बहुत ही भयानक है फिर आपकी। ओके, आप नरक के द्वार से गुज़र रहे हो, आपको और भी कुछ अच्छी फैसिलिटीज़ भगवान दे सकता है। बहुत सारे स्टार सीड अपनी हीलिंग अपनी वॉइस से, ओके, यहाँ पे उनकी वॉइस उनकी नहीं है दोस्तों। मैंने बहुत सर्च किया, ओके, मैंने बहुत सर्च किया कि कुछ ऐसे हीलिंग मेडिटेशंस में सर्च करूँ, क्योंकि जगह जगह से मेरे जो क्लाइंट है पहले बहुत जगह आके फंस के जा चुके होते हैं, ओके, बड़े बड़े चैनल से इनर वर्क ख़रीद चुके होते हैं। और मैं जब उनका वो मुझे शेयर करते हैं कि मैडम देखो हमने ये ख़रीदा है, तो मुझे भी क्यूरियोसिटी रहती है कि सामने वाला क्या बेच रहा है, ज़रा देखे तो सही, ओके, क्या विचार बेच रहा है, क्या आइडियाज़ बेच रहा है, तो क्या इसमें हीलिंग है? बिल्कुल भी नहीं दोस्तों, उसमें बिल्कुल भी हीलिंग नहीं है। ओके, अगर आप एक ट्विन फ्लेम हो, एक स्टार सीड हो, तो आपकी हीलिंग लॉजिकली किसी बातों से, इन चीज़ों से नहीं होने वाली। ओके।
स्पेशली बात अगर मैं करूँ सबकॉन्शियस हीलिंग की तो आपकी हीलिंग कोई ऐसा ही पर्सन डिवाइन पर्सन कर सकता है जो खुद स्टार सीड हो ट्विन फ्लेम हो डिवाइन मैस्कुलाइन हो या डिवाइन फेमिनिन हो, या उसको ब्लेसिंग मिली हो, या उसको एज ए सोल पर्पस वो चीज़ दी गई है ओके तो मैं, मुझे बहुत ख़राब लगता है अपने मुँह से ये तारीफ़ करना कि भाई आओ, देखो, मैं जो हूँ घंटों में तुम्हारा रीयूनियन कर सकती हूँ। ओके आप सोचोगे कि मैं ये क्या बोल रही हूँ, घंटों में रीयूनियन होते हैं? यस बहुत सारे ट्विन फ्लेम्स के घंटों में रीयूनियन मेरे डेली इनर वर्क मेडिटेशन से हुए हैं। ओके ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन, ज़्यादा से ज़्यादा आठ दिन। अगर आप रियल ट्विन फ्लेम हो तो इससे ज़्यादा टाइम आपको आपके ट्विन फ्लेम को अट्रैक्ट करने के लिए नहीं लगेगा। पॉइंट नोट कीजिए। ओके अगर आप एक रियल ट्विन फ्लेम हो तो बहुत ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगी एक महीना, ओके पंद्रह दिन ही काफ़ी है। अगर आप रेगुलर इसको सुनते हो तो मैं कहूँगी दो चार दिन काफ़ी है, आठ दिन काफ़ी है या पंद्रह दिन बहुत हो गए, ओके। बाद में तो आप इसको सुन भी नहीं पाओगे, आपके अंदर इतनी ऊर्जा बढ़ जाएगी और जब आप ड्रेन महसूस करोगे सबसे पहले आपको जो है मेरे डेली इनर वर्क की याद आएगी। और अगर आप रियल ट्विन फ्लेम हो तो ये आवाज़ जो है आपके दिल को छुएगी, आप इसको महसूस करोगे। आपका इंट्यूशन, आपका गॉड आपको ड्रीम के थ्रू हो, कहीं ना कहीं ये मैसेज ज़रूर देगा कि जाइए इस मैम से कनेक्ट हो जाइए, इनका मेडिटेशन ख़रीदिए। दुख की बात है कि मैं इसकी एडवर्टाइजिंग नहीं कर पाती, ओके। जिस लेवल पर इसको सक्सेस मिलना चाहिए वो सक्सेस उसको नहीं मिल रहा, ओके। ये मेरी ही आवाज़ में है, ना इसमें कोई म्यूज़िक है ना कुछ और है, ओके। ये ईश्वर की ब्लेसिंग है, स्टार सीड को कोई ना कोई ब्लेसिंग दी जाती है, मुझे ये ब्लेसिंग दी गई है, ओके। तो आप उसको ख़रीदो और अपना इंस्टेंट रीयूनियन पाओ। स्पेशली ट्विन फ्लेम के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, ओके। बाकी के लिए तो ये बिल्कुल चमत्कारिक है, बट बाकी जो ट्विन फ्लेम्स है उनके ऊपर जो ब्लैक मैजिक होते हैं उसको ये बहुत अच्छे से हील करता है। जैसे ब्लैक मैजिक के भी लेवल होते हैं, ओके, कि छोटे-मोटे ब्लैक मैजिक हो तो वो तो आपके ऊपर उतना असर करेंगे नहीं ट्विन फ्लेम्स पे, क्योंकि वो एनर्जी के लिए आते हैं, आप उतनी एनर्जी आते जाते बांटते रहते हो, ओके। तो लेकिन थोड़े से गहरे होंगे वो इस मेडिटेशन से हील हो जाएँगे। बाकी बहुत उच्च कोटि के भी ब्लैक मैजिक होते हैं, ओके। मेरे ऊपर भी ब्लैक मैजिक होते हैं, नींद के लिए ब्लैक मैजिक होते हैं। उस समय आपकी जो देवता है वही आपकी मदद कर सकते हैं, या वो आपका भोग टाइम हो सकता है, सीरियसली, मतलब आपका कर्मा रिलीजिंग टाइम हो सकता है। आपकी कोई ऐसी कुंडली में ऐसी दशा चल रही हो सकती है, जिस जैसे मेरी राहु की दशा हो तो कुछ तो तकलीफ उसकी होनी है ना, ओके, हर चीज़ किसी न किसी कारण की वजह से होता है। ओके, जब मैं देखती हूँ कि मैंने इतना दुख भोगा है, आज मेरे क्लाइंट चाहे वो टैरो रीडिंग के लिए आए, किसी हीलिंग के लिए आए, मैं देखती हूँ कि उनको उसका उपयोग हो रहा है क्योंकि वो एक लेसन है। आज जिसको आप ब्लैक मैजिक समझ रहे हो, बहुत बड़ा दुख समझ रहे हो, वो जो है आगे के लिए लेसन हो है, ये आपको समझ में आएगा। जब सेम केसेस आप हैंडल करोगे तो आप उनको गाइड कर पाओगे कि भाई इस चीज़ से कैसे बाहर निकलना है। ओके, लेकिन ये जो मेरा डेली इनर वर्क है ये मतलब ऐसे हील करता है, बहुत लोग इसको सुनने के बाद ये सोचते हैं कि वो मेरे ट्विन फ्लेम है क्योंकि उनके चक्रा एक्टिवेट हो जाते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, चक्रा एक्टिवेट आपके ज़रूर होते हैं, वो ब्लेसिंग्स की वजह से। मुझे वो ब्लेसिंग मिली है कि मैं आपके चक्रों को एक्टिवेट करूँ, इसीलिए आपके चक्रा एक्टिवेट होते हैं। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि मैं आपकी ट्विन फ्लेम हूँ। इंस्टेंट जो बोलते हैं ना, बिल्कुल स्वर्ग तू पाताल, पाताल तू स्वर्ग, इस तरह का वो एक्सपीरियंस आपको देता है। क्योंकि जब मुझे खुद नहीं पता था, जब लोग बोलने लगे मैम आपके मेडिटेशन से हमारा इंस्टेंट रीयूनियन हुआ है। कई सारे एग्जाम्पल मैंने फेसबुक पे डाले हैं, यहाँ पे डाले हैं, इंस्टाग्राम पे डाले हैं। ओके, आप चाहो तो मुझे व्हाट्सएप पे वो एग्जाम्पल मांग सकते हो, उनकी वीडियो देख सकते हो। कुछ वीडियोस मैंने रखे हैं जो आप सुन सकते हो, उनके एग्जाम्पल के उन्होंने कैसा फील किया है। फेसबुक पे मैंने शेयर किया था, लेकिन ऐरे गहरे नत्थु ठहरे जो फालतू लोग होते हैं, जो आपको बेवजह जज करना चाहते हैं और आपके किसी भी पॉइंट को लेके आपके चरित्र को जज करना चाहते हैं, तो ऐसे लोग बहुत स्पाई कर रहे हैं मेरे फेसबुक को, इसीलिए मैंने उसको लॉक कर दिया है। स्पेशली सबकॉन्शियस हीलिंग में सबकी वॉइस में वो इफ़ेक्ट नहीं होता। ओके, आप देखोगे इतने संत महात्मा हैं कुछ भी, बट किसी न किसी की आवाज़ होती है जो आत्मा की इतनी गहराई तक पहुंचती है कि उसके मरने के बाद भी लोग उसको सुनना चाहते हैं। जैसे ओशो की आवाज़ भी देखते हैं हम, तो भाई इतना वो वॉइस कि आपकी आत्मा को एक मैसेज दे के जा रहा है, वो मैसेज याद रह रहा है, मतलब भगवान ने उनको एक ब्लेसिंग दिया है। ओके, तो ऐसी ही ब्लेसिंग आप मेरे डेली इनर वर्क में पाओगे और अपने रीयूनियन को जल्द से जल्द अचीव करोगे। आप देखोगे कि जब आप हील्ड नहीं थे, आपकी अवेकनिंग नहीं थी, आप कोई भी मेडिटेशन ढूंढते थे यूट्यूब पे वगैरह और आप ही, आपकी हीलिंग होती भी थी, ओके। लेकिन जब आप एक स्टेज पे आ गए हो और आपकी वाइब्रेशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई, आप देखोगे कि वो मेडिटेशन सुनने के बाद आपको हीलिंग महसूस ही नहीं होती, ओके, होती ही नहीं। तो अगर आप भी इसी सर्च में हैं कि किसी वॉइस से अपनी हीलिंग कराना चाहते हो तो मेरा डेली इनर वर्क मेडिटेशन आपके बहुत काम आ सकता है, ओके। आपको बिल्कुल मतलब जो चीज़ कभी अचीव ना हो वो चीज़ अचीव करवा सकता है। बहुत लोगों का कहना है कि मैम आपके मेडिटेशन को ख़रीदने के बाद ट्विन फ्लेम के तो रीयूनियन हो ही गए हैं, साथ में उनके जो कार्मिक पर्सन थे वो अब सोलमेट में बदल चुके हैं, ओके। मतलब इतना 369 डिग्री आपकी लाइफ को ये चेंज कर देगा। तो इसको ख़रीदिए, इसको स्किप मत कीजिए। सिर्फ पब्लिसिटी के नाम पर, बड़े चैनल्स के नाम पर अगर आप कुछ ख़रीद रहे हैं, सच में वो वैल्यूएबल है भी या नहीं? क्योंकि वो जब मेरा डेली इनर वर्क लोग ख़रीदते हैं, उसके फ़ायदे देखते हैं, तो बड़े-बड़े चैनल्स से जो ख़रीदा है वो सब मानो कचरे के डब्बे में डालने के लिए फेंक के जाते हैं ना, तो वैसे मेरे व्हाट्सएप पे फेंक के जाते हैं कि मैम देखिए उन्होंने क्या बेचा है और इसका क्या फ़ायदा हमको हुआ है, ओके। कुछ भी नहीं, मतलब वेस्टेज ऑफ मनी। तो वो ऐसे हज़ारों एग्जाम्पल मैं देख चुकी हूँ। आप उसमें फंसो या ना फंसो, ये आपके सोल कॉन्ट्रैक्ट पर डिपेंड है, ओके। मैं उनको बचाने नहीं जाऊँगी क्योंकि उनके कुछ ना कुछ ऐसे कर्मा होते हैं पास्ट लाइफ के, जो अपने गुरु के साथ बदतमीज़ी कहिए या जो भी कहिए, जिसकी वजह से उनको ऐसे गुरु प्राप्त होते हैं जो कि उनको सही दिशा नहीं दिखाते, उनकी सही हीलिंग नहीं करते। सबकॉन्शियस हीलिंग अपनी वॉइस के थ्रू करना ये सबकी बस की बात नहीं है। सबकी वॉइस आपकी आत्मा को नहीं छू सकती, आपके दिल को नहीं छू सकती, ओके। हो सकता है मैं भी इस वक्त नहीं छू सकती, ओके। उस वक्त मुझे वो ब्लेसिंग मिली थी, वो रिकॉर्ड हो चुकी है। आप उसको ख़रीदिए और अपनी रीयूनियन को अचीव कीजिए, अपने कार्मिक को सोलमेट बताएं, बनाइए, ओके। अपने सारे रिश्तों को सुधारिए, अपना हार्ट चक्र इतना बड़ा कीजिए कि वो सब कुछ आप जो है एक गिवर के फॉर्म में आ जाओ, इतने आपका जो है एनर्जी लेवल बढ़ जाए। ओके दोस्तों, I am a tarot card reader. अगर आप एक प्रोफेशनल, बिल्कुल परफेक्ट टैरो कार्ड रीडर बनना चाहते हो, मेरी टैरो कार्ड रीडिंग आपको बहुत पसंद आती है, तो मैंने एक प्रोफेशनल कोर्स निकाला है तीन महीने का, जिसकी पंद्रह हज़ार रुपये फ़ीस रहेगी। आप हर महीने पाँच हज़ार भी दे सकते हो, ओके। इस तरह उस कोर्स को पाँच हज़ार दे के आप ज्वाइन कर सकते हो।
साथ में अगर आपको रीडिंग करानी है तो हमेशा आप किसी रिलेशनशिप में हो तो इट्स वेरी सीरियस पॉइंट कि उस पर्सन की एनर्जी आपको पता होनी चाहिए कि कहीं वो आपको धोखा तो नहीं दे रहा। अगर आप ट्विन जर्नी में भी हो तो बार बार अपने पर्सन की एनर्जी चेक कराना सच में ज़रूरी है, क्योंकि जिसको आप डिवाइन मैस्कुलाइन समझ रहे हो वो भी बहुत सारी लोअर एनर्जीज़ में होता है। ओके, वो कोई एक से भगवान बन के प्रकट नहीं होता आपके सामने, तो किस दिशा में उसके विचार चल रहे हैं आपको पता होना चाहिए। इसलिए आप रीडिंग भी करवा सकते हैं और ख़ुद भी रीडर बन के अपना फ़ायदा कर सकते हो। रोज़ थोड़ी जाएंगे सबके पास रीडिंग कराने के लिए। तो सिंपल रीडिंग है, current feelings, true feelings, intention मैंने 600 में रखे हैं। आप हमेशा उसको चेक करवा सकते हो कि करंटली क्या सोच रहा है, ट्रू फीलिंग्स क्या है, इंटेंशंस क्या है। ओके, ये आप जान सकते हो। और बड़ी रीडिंग में जो है मैंने रखा है कि उनके साथ आपका क्या फ्यूचर है, जो एंजल आपको बताना चाहते हैं, एंजल आपको क्या गाइड करना चाहते हैं। रिटर्न मैसेजेस, बिल्कुल उस पर्सन के दिल की बात रिटर्न मैसेजेस में निकल के आती है। तो ये 1200 वाले रीडिंग है जिसमें आप future, return messages, angel guidance, current feelings, true feelings, intention जान सकते हैं। और 2000 वाली रीडिंग में आपकी हॉरोस्कोप रीडिंग भी हो जाएगी बहुत सस्ते में, क्योंकि ऐसे अगर आप हॉरोस्कोप रीडिंग कराओगे तो मैं बारह सौ रुपये चार्ज करती हूँ, लेकिन जो टैरो रीडिंग के लिए आता है उसके लिए सिर्फ मैं आठ सौ रुपये लेती हूँ। ओके, अगर आपको आपका टाइम वगैरह नहीं पता है तो आप दो हज़ार वाले रीडिंग में दस क्वेश्चन ले सकते हैं, टैरो मतलब हॉरोस्कोप छोड़ के। फिर बीस साल से ज़्यादा मैं क्रिस्टल हीलिंग में हूँ। अगर आपको कोई भी क्रिस्टल ख़रीदना है, उसको चार्ज करना है, परमानेंट प्रोग्रामिंग करना है, तब भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं क्रिस्टल ब्रेसलेट्स ख़रीदने के लिए। Horoscope reading, Akashic reading, Akashic reading अगर आपको सीखना है तब भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा डेली इनर वर्क मेडिटेशन के साथ माँ काली कवच, भैरव कवच भी बहुत पॉपुलर है और अब मैं महालक्ष्मी कवच लाई हूँ क्योंकि दिवाली आ रही है, आपका मनी ब्लॉकेज हील हो, इसलिए आप माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए इसको भी रोज़ सुन सकते हैं। ये भी एक सबकॉन्शियस हीलिंग मेडिटेशन है। इसका प्राइस मैंने बारह सौ रुपये रखा है। ये भी बहुत वंडरफुल है जो आज तक बने हैं, वैसे ये बहुत वंडरफुल है। ओके, मेरे मेडिटेशन से आपके जन्मों की हीलिंग हो जाएगी। Seriously, I am not joking. आप मेरी वॉइस सुन के भी वो हीलिंग को महसूस कर सकते हो। ओके दोस्तों, तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। Past life regression, subconscious healing, crystal bracelet, reiki सीखना, कुंडलिनी रेकी, सब कुछ आप सीख सकते हैं। Thank you so much.